नमस्कार दोस्तो मैंने बहुत पहले मेकनिकल सील, बेसिक्स और उसके टाइपस के उपर दो वीडियो बनाया थे करीब-करीं दो-तीन साल पहले वीडियो जो लोगों ने बहुत पसंद किये थे और कंटीनुसली कमेंट आते रहे थे कि Mechanical Seal Flushing Plan की भी वीडियो बनाया जाए मैंने Mechanical Seal Flushing Plan के भी वीडियो बनाया थे करिव करिवी सालबर पहले और उस वीडियोस को भी लोगों ने पसंद किया था बट अनफर्चुनेटली वो वीडियोस यूटूब से डिलीट हो गया कि वो वीडियोस दुबारा अप्लोड कर दिया जाया लेकिन जो कि पहले ही उस वीडियोस में कॉपी डाइट श्ट्राइक आया था तो उसको दुबारा अप्लोड करने का कोई मतलब बनता नहीं था इसी बीच मेरी सिकंदर नाम के जो हमारे एक वीवर हैं उनसे मेरी पातचीत हुई थी मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया था कि अगर यह डाइग्राम जो है अगर आप बना देते हैं तो मैं इस मेकेनिकल सिल फ्लाशिंग प्लान को वीडियोस को दुबारा अप्लोड कर सकता हूँ तो उन्होंने मेरा रिक्वेस्ट एकसप्ट किया और उन्होंने ड्याग्राम बनाए उनकी अच्छी थी तो फिर से उनके ड्याग्राम के हल से इस वीडियोज को फिर से अप्लोड कर रहा हो मेकेनिकल सिल फ्लाशिंग प्लान कर देते हैं मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपको वीडियो पसंद आये तो आप लोग ज़रूर उनको एप्रिशेट किये जाएगा क्योंकि उन्होंने निस्वार्थ भाव से यह सारे डाइग्राम बनाया है और डाइग्राम बना करके हम मुझे सेंड किया है बिने किसी च बनाया है तो तो आप सभी को यह रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उनको ज़रूर एप्रिशेट करें एन्यवेइड मेकैनिकल सील फ्लसिंग प्लांट का जो अंडेस्टेंडिक है नो वन अप दो मोस्ट इंपोर्टेंट अंडेस्टेंडिंग है अगर आप डेस्पां देस्टेंड में काम है क्योंकि या ड्यर्टो डे लाइक में काम में आता है इविन अप केमिकल एंजिनियर है या मेकैनिकल एंजिनियर है कोई से भी इंजिनcular इंग्जर कोई स牌 मतलब यही दोनों य इंजिनीरिंग ilanाटों अगर आप हैं तो आपक कितने टाइब के मेकेनिकल सील होता है कोई बात नहीं लेकिन मेकेनिकल सील फ्लसिंग प्लान कैसे काम करता है उसके क्या क्या उसमें सावधानी रखनी है और कौन सा फ्लसिंग प्लान कैसे काम करता है उसमें क्या के परेमिटर देखने पड़ते हैं वो बहुत नहीं कर सकते हैं तो इसलिए वीडियो बहुत important होने वाला हैं काफी detail में समझेंगे और बहुत अच्छा से समझेंगे एक एक plan को काफी detail में समझेंगे सभी logic से समझेंगे की कौन सा plan के हो हैं और उसके क्या-क्या advantage हो रहा है क्या-क्या उसमें कौसान रखनी है इसको detail में समझेंगे तो वीडियो स्टार्ट करते हैं देखें mechanical seal flushing plan समझने के पहले mechanical seal basics में भी मैंने यह बताया था और उस basis को थोड़ा quickly revise कर लेते हैं वैसा तो अगर आपको थोड़ा अच्छे से समझने हैं तो mechanical seal basics वाला वीडियो आप फिर से देख लिए लेकिन अगर नहीं भी देखने हैं तो quickly revise कर लेते हैं यहां पर यहां पर देखें कोई mechanical seal होता है तो उसके गूस बोलते हैं ठीक है तो यह चीज है और यह जो seal दोनों seal के नीचे वाला जो यह पार्ट है यह atmosphere साइड में है मतलब यह seal chamber इस साइड है और यह बाहर atmospheric साइड है तो यह चीजे एक basic understanding है अब देखें यहां पर दो seal faces है के rotary part ए एक stationary part है और यह दोनों जहां जहां पर contact हो में आ रहा है इसको seal face बोलते हैं दो पार्ट है ना rotary part और stationary part जहां पर contact में आ रहा है उसको seal face बोलते हैं अब यहां पर एक important बात यह है कि अगर rotary एक part घूम रहा है एक part stationary है तो अगर दोनों face direct contact में रहेंगे न तो यह क्या होगा erode हो जाएगा और erode रहने के कारण इसमें gap बन जाएगा तो seal chamber का liquid बहार आ जाएगा अट्मस्परिक साइड में और mechanical seal leak कर जाएगा इसलिए बहुत important है कि यह दोनों seal face direct contact में नहीं रहें आचा direct contact में रहें तो gap में रहेंगे तो फिर से seal chamber का liquid बहार आ जाएगा तो इसलिए important है कि यह दोनों face direct contact में भी नहीं रहें और gap भी नहीं रहें इसलिए यह दोनों सील फेस के बीच में एक लुब्रिकेशन रहता है लुब्रिकेटिंग ओयल जाता है और वो लुब्रिकेटिंग ओयल का रहना यहां बहुत इंपोर्टेंट है उसी वज़र से सील का हेल्दीनेस डिसाइड होगा यहां पर एक इंपोर्टेंट बात यहां है कि लुबिकेशन के लिए जो उयल जाता है कुछ भी हो सकता है सील चेमबर यानी प्रोसेस फ्लीड ही हो सकता है यहां बाहर से भी दे सकते हैं यहां पर बाहर से भी फ्लुइद दे सकते हैं कोई भी फ्लूइट यह लुब्रिकेशन के लिए जा रहा है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात ही हो जाती है कि वह फ्लूइट जो है वेपॉराइज नहीं होना चाहिए अदरवाइज वेपॉराइज होगा तो यह दोनों सील फेस डायरेक कांटेक्ट में आएंगे इरोड होकर के सीलिक हो सकता है अब यह कोई भी फ्लूइट वेपॉराइज नहीं हो उसके लिए दो इंपॉर्टेंट बात है एक तो उसका प्रेशर जितना ज्यादा होगा उसका वेपॉराइजेसन टेंडेंसी उतना कम होगा और दूसरा बात उसका टेंप्रेचर उसका जितना कम होगा उसका वेपॉराइजेसन टेंडेंसी उसका उतना ही कम होगा तो तो टेंप्रेचर से लिंक रहता है वेपर प्रेशर यानि जितना टेंप्रेचर कम होगा उतना उसका वेपर प्रेशर कम होगा तो यह जो है ना यह स्टाफिंग बाक्स प्रेशर मैनस वेप यानि वेपर प्रेशन से उसका स्टुफिंग बक्स प्रेशन चितना है वो हो डिसाइड करेगा कि यहाँ का joh flaw Li- crystalline gene wafporize होगा instead, उतना जादा होगा उतना कंट चैंबर होने के लिए और उतना ही अच्छा बढ़ाने के दो उपाय या तो seal chamber के अंदर का जो fluid है उसका pressure बढ़ा दीजिए या फिर वहां का temperature घटा दीजिए temperature घटाने से vapor pressure घट जाएगा और यह margin बढ़ जाएगा अब जितनी भी seal flushing plan है वो इन ही concept पे काम करते हैं वो इस तरह से design रहते हैं कि या तो seal chamber के अंदर pressure बढ़ा देते हैं या फिर seal chamber का temperature घटा देते हैं ताकि vapor pressure घट जाता है और इस तरह से vapor margin बढ़ जाता है और फ्रीट का vaporization घट जाता है तो इसी concept पे हम लोग बात करेंगे अब हम बात कर रहे है purpose of piping plans के seal flushing plan का क्या purpose है यानि उसके क्या क्या फायदे है उसके बारे में बात करेंगे देखे seal flushing plan ना seal के लिए एक more favorable environment create करता है कैसे create करता है और क्या क्या उससे फायदे होते है वो देखिए और देखिए कुछ seal flushing plans कुछ seal होते हैं सिंगल seal होते हैं कुछ seal होते हैं डियुल सील होते हैं तो ये जो फायदे है नहीं सारे ही seal के लिए है और डियुल सील के लिए कुछ एक्स्ट्रा फायदा है वह यहां पे लिखे गया तो देखे यह more favorable environment create करता है कैसे यह heat remove करते रहता है seal chamber के अंदर का heat remove करता है कैसे circulation के तुरू जैसे देखे माल लिजे कि अगर यह seal chamber है और यहां का fluid जो है ना stagnant रहेगा तो heat dissipation होगा circulation में है soft तो heat dissipation होगा और इसको बदेखे से seal जो है seal fluid जो है seal chamber का fluid जो है गरम हो जाएगा और heat हो जाएगा lot तो यह क्या करता है seal flushing plan इस तरह से होता है कि जो fluid को shift circulation में रखता है τη provision sheet बहुने हो JUST इसकी बदेखे से heat होते रहता है और heat remove होते होते है pestlica एक इस तरह से favorable environment create करता है heat remove होने के कारण से fluid का temperature घड़ जाता है और उसकी वाज़ से vapor margin बढ़ जाता है एक तो यह उसके लागा कुछ seal flushing plant ऐसे होते हैं जहां पर वो इस तरह से design होते हैं कि discharge से fluid को seal chamber मिला रहे हैं और इस तरह से discharge pressure जादा रहता है इसलिए seal chamber का भी pressure बढ़ जाता है इस तरह से seal chamber का pressure बढ़ने के गारें भी vapor margin बढ़ जाता है देखिए तो वो seal face है दोनों seal face के अंदर lubricating के लिए जा रहा है अगर process fluid तो process fluid ज़रूर clean होना चाहिए अगर उसमें dots रहेंगे तो वो क्या होगा इरोड कर देगा दोनों seal face को इसलिए process fluid का clean होना ज़रूर है अगर process fluid clean है तो तो ठीक है अगर नहीं clean है तो कुछ seal plus implant ऐसे होते हैं जिसमें कुछ filter दे दिया जिससे cleaning भी कर देता है तो ये भी इस तरह से ये favorable environment create करता है इसके लाव control atmospheric side of seal अब ये important है ये समझना है मैंने बात किया था कि ये जो side है ये atmospheric side है और इस side का भी controlling action जरूर है क्यों जरूर है वो समझते हैं देखे क्या है ये जो हमने बात किया था जब mechanical seal basics के बारे में बात किया था तो बताया था कि कुछ seal जो होता है पूसर type of seal होता है जहां पे seal face ये आगे-पीछे होते रहते है तो मालीजी ये आगे-पीछे move कर रहे है तो generally अगर हड़ एक mechanical seal कुछ-कुछ leak होते रहता है जो कि आपको naked eye से नहीं दिखेगा अपने human eye से तो नहीं दिखेगा लेकिन leak होता रहता है तभी ये इसे और हम कर पाएंगे कि पूरा seal जो है में lubrication film बन रहा है अगर जो leak हो रहा है उसकी बाए से जो बाहर material आ रहा है वो ऐसा material है कि बाहर आके उस temperature पे low temperature पे coke हो जाए जैसे heavy VR है या HO है इस तरह के जो फ्लूइड है उसमें एक टेंडेंसी रहती है या फिर इवेन जो कॉस्टिक है यह सब क्रिस्टलाइज होने की टेंडेंसी रहती है तो यह बाहर आके अगर क्रिस्टलाइज हो जाना है तो क्या होगा कि यह सॉलिडिफाई हो जाएगा तो इसका movement पूसर टाइप अफ सील के movement बंद हो जाएगा अब movement बंद होने के कारण हंग ओ करके सील फेलियर हो जाएगा तो इस तरह के जहां problem होते हैं वहाँ पर बाहर से भी एक arrangement रहता है सील फ्लसिंग प्लान में तो यह जो फ्लसिंग प्लान है यह सारे ही सील फ्लसिंग प्लान में यह जो परपस है सारे ही सील फ्लसिंग प्लान में फुलफिल होते हैं इसके लाग कुछ ऐसे परपस या फायदे है जो कि सिर्फ डूएल सील में होगा dual seal एक ऐसा seal होता है जिसमें दो-दो seal होता है एक अंदर seal होता है जिसको inner seal और बहार seal होता है जिसको outer seal होता है और यह इस तरह से, डुल seal होने के बादे से आपको पता चल जाता है कि seal leak है बट फिर भी atmosphere में process fluid नहीं आपाता है यह करता है कोई भी seal leak होता है उसको capture कर लेता है और detect है detect कर लेता है पता चल जाता है कि seal leak है और उसको capture करके appropriate collection में मतलब CBD या flare में root कर देता है तो बाहर नहीं आने पता है और पता चल जाता है कि seal leak है कि तो आप timely maintenance कर देते हैं इसके लिएफञाiego provide fluid. Other than processwwwds for seal environment क्या है कि अगर सील इंवार्मेंट इस तरह से जहां पर प्रोसेस फ्लूइड अच्छा नहीं है सील फेस के लिए तो बाहर से भी फ्लूइड प्रोवाइड कर देता है तो यह सब इसके फायदे है अब हम बात कर रहे हैं मेकैनिकल सील पाइपिंग प्लांस कितने तरह के होते है है तेकिंकल सील फायपिंग प्लांस डिफ्रेंट टाइप के होता है hex experiment लुश होते हैं अब सिंगल सील जहां पे यूज हो रहा है जैसे वहां पे जो प्लाउपिंग प्लान यूज होता है वही होता है 123 गयाँ बारदह 14 साभी के बाहरं में टिटैल में बात करेंये सबीक आरेंजमेंट थोड़ा थोड़ा अलग होता है और अलग-अलग purpose के लिए यूज होते है कुछ जहां पर Dual seal होता है वहां का plusing plant थोड़ा अलग हो जाता है उसमें दो तरह से हो सकता है या फिर वो dual seal अगर un-pressurized है जिसको tandem seal भी बोलते है तो उसमें क्या होता है अंदर वाले सील में तो यह फ्लसिंग प्लान यूज हो जाता है और बाहर वाले सील में प्लान 52 यूज होता है यहां पिर कुछ ऐसे seal होते हैं, dual seal जो pressurized dual seal होते हैं, जिसमें कि दोनों seal में बाहर से fluid जाता है, उसमें plant 53, ABC या plant 54 इस तरह के seal flushing plan यूज़ होते हैं atmospheric side में जो seal होता है, उसके लिए अलग plan होते हैं, जिसके मैंने अभी कुछ दे पहले बात भी किया था, जैसे plan 62 है, other type के भी seal flushing plan है, और कुछ seal flushing plan होते हैं, जहां पे liquid ना use होते हैं, gas यूज़ होता है, dry gas होता है, मैं लिए compressor में मैंने देखा है, तो compressor में जो flushing plan यूज़ हो 1, 2, 11, 12 इस तरह के seal flushing के बारे में बात करेंगे, तो start करते हैं, देखिए यह plan 1 है, plan 1 जो है, इसमें क्या है, इसमें जो है यह आपका impeller है, यह shaft है, और यहां पे यह throat boost है, और यहां यह process fluid है, तो देखिए यह process fluid है, सक्सन से discharge में यह जा रहा है, और यहां पे यह channel बना द देखिए यह सभी plugged है, यहां पे कुछ और नहीं है, तो internal है, यह जो seal flushing plan है, यह pump के अंदर ही अंदर रहता है, आपको दिखता नहीं, यहां पे अंदर ही अंदर fluid circulate हो रहा है, यहां से आ रहा है, फिर throat boost के अंदर से फिर impeller में चला जा रहा है, इस तरह fluid का circulation हो रहा है, अ discharge से एक fluid आएगा, और वो यहां पे seal chamber में जाएगा, और फिर throat boost के अंदर ऐसे circulation होता है, ऐसे circulation होता है, ठीक है, और यह प्लानिक गया रहा है, वही same काम कर रहा है, लेकिन वह internally कर रहा है, तो internally कर रहा है, तो इसका फायदा और नुकसान क्या है, वो देखता है, देखिए, इसका, यह जो important बात कहा है, कि internal product risk circulation from pump discharge to seal chamber, यह तो समझी रहा है, अब इसमें फायदा क्या हो जाता है, कि यह जो freezing और polymerization का risk इसमें कम हो जाता है, क्यों, जैसे pump जो चल रहा है, चल रहा है तब तो ठीक है, जब बंद हो जाता है, तो अगर बाहर से line है, और ऐसा fluid है, जो क क्या यह अंदर ही अंदर रहता है, और pump अगर warm-up में है, तो यह sufficiently इतना गरम रहता है, कि fluid इसके अंदर का freeze नहीं हो पाए, तो यह इसका फायदा है, तो यहाँ पर यह लिखा है, minimizes risk of freezing, polymerization of fluid in flush piping, plant exposed to atmosphere, मत्तों compare to plant 11 से यह फायदा है, दूसरा ही है, कि heat remove तो होगा ही, क्यो करते हैं, देखें कोई भी pump है, अगर works-up में जा रहा है, maintenance में जा रहा है, तो works-up से जब वापस आता है, plant में, तो उसके impeller के अंदर air भरा रहता है, उस air को निकालना पड़ता है, और उसको हम लोग priming या venting भी कहते हैं, अब यह priming करने के लिए, जेनरली pump के casing के उपर, एक vent line होता है, ठीक है, तो उसमें हम लोग vent खोल करके, अप्रामिंग करते हैं, अब यहाँ पर important बात यह है, कि अगर इस तरह का flushing plan है, तो seal chamber को अलग से venting करने के जरूत नहीं परेगे, क्यों, कैसे, मालीजे, सक्षनवाल खुला, फ्लूइड जब भढ़ेगा, तो यहाँ पर भी fluid आएगा, इस seal chamber में भी fluid आएगा, और seal chamber में भी fluid भढ़ना चलूँगा, तो seal chamber से जो यह फ्लूइड आएगा, तो fluid आके air जो है, यहाँ परी कठा होगा, air अल्टिमेटली इस line से, ultimately discharge line में चला जाएगा, तो अलग से आपक को एक अलग से connection देना परता है, समझ रहा है, ठीक है, यहाँ पर जो भी fluid आएगा, वो यहाँ भढ़ेगा, और भढ़ करके, ultimately इस line के थुरू, air जो है, वो निकल जाएगा, तो इसलिए इसको self venting भी बोल रहा है, ठीक है, अब इसका, इसका, इस्तमाल कहां कहां होगा, यह जनरली clean fluid में use होता है, क्यों क्योंकि seal face के अंदर यही fluid जा रहा है, तो अगर clean नहीं होगा, अगर उसमें dots होगा, तो seal face erode हो जाएगा, और erode होने के बाई से seal leak हो सकता है, उसके लगा, recommended for fluid which taken at ambient temperature, और generally इसको single seal में use होता है, dual seal में generally use नहीं होता है, यह क्या लिका है, recommended for fluid which thicken at ambient temperature, जहाँ पर room temperature पर आनम पर अगर fluid ठीक हो जाएगा, तो वहाँ पर इसको use करते है, क्योंकि वहाँ पर planning gear रहा है, यूज नहीं कर पाएगा, अब इसमें सावधानी क्या क्या रखना है, तकि सावधानी तो एक design के time रखना है, calculate plus flow rate based on head loss through internal porting, अब क्या है, कि माल लिज तो थोड़ा सा pressure घटेगा, तो ये जो head loss होगा, उसी head loss से यहाँ पर circulation decide होगा, तो इसलिए लिखा है, calculate plus flow rate based on head loss through internal porting, दूसरा है, ensure that the recirculation is sufficient for seal heat removal, तो जितना head loss होगा, उतना जादा circulation हो रहा है, तो उसके basis पर हम लोग एक ensure कर सकते हैं, कि circulation हो रहा है कि नहीं, हालांकि इसमें प्लान 11 की तरह उतना सुभिदा तो है नहीं, अंदर ही अंदर है, आप बहुत अच्छे से देख नहीं पाऊगे, कि यहाँ पर circulation हो रहा है कि नहीं, तो य seal chamber में घुसा रहाता है, और stagnant रहाता है, देखिए, यहाँ पर seal chamber में है, और यह stagnant fluid है, यहाँ पर यह थोड़ा गलत बना दिये गया, यह connected नहीं, तो यह seal chamber में आके stagnant हो गया, तो आप बोलोगे, यह क्या flushing plant है, इसमें तो कुछ flushing नहीं हो रहा है, कोई circulation ही नहीं हो रहा इसमें मतलब ही नहीं बनता है, इस seal flushing plant को देने के लिए, लेकिन इसको दे सकते है, कहाँ दे सकते है, यहाँ दे सकते है, जहाँ पर अगर, एक तो होना चाहिए, कि cool clean fluid with high specific heat, cool रहा चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ज्यादा गरम तो होना नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसको ठंडा करने का तो कुछ करी नहीं होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए, क्योंकि seal face के अंदर जा रहा है, और high specific heat होना चाहिए, ऐसा नहीं कि अभी तो cool है, और थोड़ा देर में पंप चलने के बाएद तो temperature gain कर जाए, ऐसा नहीं, specific heat अगर जादा होगा, तो temperature gain बहुत क बुगार दिया जा रहता है, उसमें एक jacket दे दिया जाता है, अब jacket का क्या काम होता है, तो jacket एक jacket दिया गया और jacket के अंदर cooling liquid को circulate करा दिया गया, जैसे यह देखे, यहाँ पर एक jacket है, नीचे जर्केट है, और इसमें cooling liquid को, cooling water को circulate करा दो गया, तो बहर ही बहर से इस तरह स पूरा seal chamber को आप cooling कर रहा है, जहाँ पर गर्म होने के चांस है, वैसे ही जहाँ पर ठंडा हो करके जमने के चांस है, वहाँ पर heating के लिए भी यूज कर सकते है, heating jacket, steam यूज कर सकते है, तो depending on requirement, कि यह dead in sand chamber है, और बाहर से jacket दे करके, इसका heating या cooling किया जाता है, तो यह देखे cooling jacket, seal chamber in high temperature service, heating jacket, seal chamber in fluid that's solidified at low temperature, तो यह इसका feature है, अब यह इसमें साउधानी किया कर रखना है, कि यहाँ पर adequate boiling point margin होना चाहिए, already, कि इसमें आप ना ठंडा कर पा रहे हो, ना प्रेसर बना पा रहे हो, इसलिए boiling point margin जहाँ बहुत जादा होगा, वहीं पर इसको देखेंगे, cooling fluid in seal chamber jacket may be needed at all time in hot services, और often used in combination with steam quench plant 62, तो आदेखें, क्या है ना, कि आप जो सोचोगे ना कि यह तो dead in seal chamber है, generally use नहीं होता होगा, ऐसा नहीं होता है, मैंने खुद बहुत जगह पे देखा, जनरली heavy liquid जैसे FCC के feed pump में ऐसा plan देखा है, वैकिम distillation unit के बहुत सारे pumpों में मैंने इस तरह के plan है, और generally जहां भी यह plan होता है, यूज होता है, वहाँ पे यह plan 62 के साथ ही use होता है, मतलब अंदर में plan 2 है, एकदम dead in है, और बाहर से atmosphere side में एक steam quench दे दिया जाता है, जिसके बार में मैंने बात किया कर रहा था, कि कुछ भी leak होकर रहा है, तो उसको flush करने के ल में तो मैंने देखा है, इससे use होता भी है, ठीक है, अब हम बात करेंगे one of the most important seal flushing plan, जो की सबसे ज़्यादा refinery में use होता है, और उसको plan करना हम है plan 11, plan 11 कैसे काम करता है, मैंने कुछ दिर पहले ही बताया था, उसमें कुछ नहीं discharge से fluid लेता है, एक orifice के through, flow control orifice, restriction orifice के through, औ वो आता है यहां पर, और वो यहां से आ करके throat boost के through, वो अपस impaler में चला जाता है, यहां पर गलती से flush plugged लिख दिया है, प्लग नहीं है, यहां पर तो arrangement है, ही flushing के लिए, गलत से वो plan 1 और 2 की ज़गा पर लिख दिया गया, और यह देखिए, यह steam quench भी बाहर से atmospheric side से ऐसा ह अगर किसी seal plus plan में ऐसा है, तो plan 11 और 62 ऐसा है, तो अंदर तो जाएगा plan 11 और process flow, और बाहर जाएगा steam quench, anyway, अब इसमें, इसका क्या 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 खासियत है, वो देखते हैं, तो मैंने अभी बता है, product recirculation कहां से हो रहा, pump discharge से seal तक through flow control orifice, तो इस चुकी circulation हो रहा, तो heat removal होग तो vapor margin बढ़ेगा, vapor pressure घटने की बज़े से, बिल्कुल ठीक है, दूसरा बात, prevent product from vaporizing by maintaining positive pressure above vapor pressure, चुकी यह fluid जो आ रहा है, seal chamber में, वो discharge pressure से आ रहा है, और discharge pressure हाई होता है, तो इसलिए यहाँ पर यह जब आएगा ना, तो seal chamber का pressure भी बढ़ेगा, तो vapor margin यहाँ पर दो बढ़ र अब देखिए, यहाँ का seal chamber का pressure होगा, वो दो बज़े से, दो चीज से decide होगा, एक तो यह orifice की बज़े से, जितना छोटा होगा, वहाँ पर इतना कम pressure आएगा, अगर orifice बढ़ा कर दिया तो पूरा का पूरा यहाँ पर pressure आजाएगा, दूसरा है throat boost clearance, जितना ज्यादा होग यहाँ पर pressure कम होगा, अगर एक दम कम है तो जो भी fluid आ रहा है यहाँ पर अच्छे से बाहर नहीं निकलेगा, तो यहाँ प्रेसर बढ़ जाएगा, तो इस तरह से यहाँ पर seal chamber का pressure decide होगा, अब यहाँ पर एक और पात important है, कि become a self venting plan for a gentle pump, जैसे मैंने पहले भी बात किया कि यह भी इसमें भी अलग से venting करना नहीं पड़ेगा, क्यों नहीं करना पड़ेगा, simple है, जो भी अगर pump वक्सप से आया, मेंटनेस से तो अगर आप इधर से fluid भर रहा है, तो फ्लूइड भरने पर थ्रोट बूस से यहाँ पर फ्लूइड आएगा, air यहाँ से निकल करके अटोमेटिकली डिश्चार्ज लाइन में चला जाएगा, तो इस seal chamber को अलग से vent करने का जरूद नहीं पड़ेगा, जबकि आप इस flushing plan की बात करो, इस flushing plan में यहाँ पे एक venting का requirement होगा, इसलिए यह जो देखे न, यह जो है यहाँ बेंटिंग है, क्योंकि यहाँ पे जो इसके बाद यह जो लिखा है कि default API plant for moss single seal, यह सबसे ज़्यादा यूज होता है, मैं तो बहुत जगह पे इसको देखा है, single seal arrangement में भी देखा है, और double seal arrangement में भी देखा है, मतलब अगर सिफ single seal है, जैसे DM water का pump है, acoustic pump है, तो वहाँ पे planning gear रहा है, with 62 plusing plan, atmospheric side 62, और अंदर seal में planning gear देखा है, और ऐसे भी जगह पे use हो रहा है, जहाँ पे dual seal होता है, dual seal मतलब 2 seal होता है, तो वहाँ पे plan gear रहा अंदर के seal में use होता है, और बाहर में plan 52 यूज होता है, जहाँ पे seal port दे करके, और different, मने बाहर का कोई fluid बाहर के seal में देते है, ठीक है, तो यह दूसरा ही है कि य non-polymerizing fluid होना चाहिए, जहाँ पे with moderate temperature वहाँ पे use होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप बहुत high temperature पे use कर रहा है, और pump बंद हो रहा है, तो fluid ही polymerize हो जा रहा है, तो polymerize होगा तो क्या होगा, यह orifice clog हो जाएगा, और फिस clog हो जाएगा, तो फिर यह पूरा flushing plan ही बरबाद हो ज इसलिए यहाँ पे लिखाया है कि minimum 3 mm का diameter का orifice तो होना ही चाहिए, इससे छोटा use करोग होने के chance ज्यादा होगा, दूसरा बात ही है, लेकिन इसमें एक फायदा क्या है, कि आप इस plan को देख करके, जैसे plan 11 में आप देख करके बता सकते हैं कि यह line through है कि नहीं, क्योंकि अंदर ही अंदर आपको पता नहीं चलता है कि circulation हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और बात करते हैं, इसमें calculation of recirculation flow rate, heat removal and orifice size required है, कि orifice size इस तरह से design होना चाहिए, कि you decide हो जाए कि जितना circulation चाहिए, उतना हो रहा है कि नहीं, heat removal हो रहा है कि अगर आप discharge pressure और seal chamber के बीच में, margin अ तो आप orifice नहीं भी दो तो चलेगा, इस तरह से है, ठीकर है, तो इस तरह से check the margin between discharge pressure and seal chamber pressure to ensure proper flow of fluid, उस तरह से orifice design होता है, और इसके साथ साथ throat boost का भी sizing इस तरह से decide होता है, कि वो seal chamber का pressure decide करे, तो आप समझ जाए ना, इस तरह से यह orifice chamber का size जितना छोटा या बढ़ा होगा, वो यहां का seal chamber pressure decide करेगा, उस तरह से throat boost clearance भी decide करेगा, तो यह दोनों डिजाइन इस तरह से किया जाता है, कि proper circulation बना रहा है, और seal chamber का pressure बना रहा है, अब यह plant के बारे में बात करें, plant 12, plant 11 जो है न, यह सभी में हमने क्या बात किया, यह सारे जग़ पे हमने यह बात किया था उस दोनों seal face के अंदर जा करके seal face को erode कर देगा, और erode होने की बाज़े से seal leak हो जाएगा, अगर आपका dirty fluid है, तो वहां पर यह seal flushing plant नहीं हो जाता है, जबकि plant 2 में क्या किया है, कि इसी orifice के just पहले एक stainer दे दिया है, तो stainer देने की बाज़े से जो भी fluid है, उसका dirt है यह यहां पर clean होकर के fluid seal chamber के अंदर जा सकता है, तो इस तरह से plant 12 यूज हो सकता है, थोड़ा सक moderate dirty fluid में भी, लेकिन इसमें दिक्कत ही है कि अगर stainer jam हो जाएगा तो पूरा circulation बंद हो जाएगा, इसलिए यह ज़्यादा frequently use नहीं होता है, मतलब generally मैंने देखा नहीं, plant 12 को use होते ह हालांकि अगर थोड़ा बहुत moderate dirty fluid है तो वहाँ पर ज़रूर इसको use किया जा सकता है, वहाँ पर लेकिन frequently इस external को clean कराना भी पड़े, तो anyway अभी इस वीडियो को हम यहीं stop कर रहा है, next video में फर्दर आगे के flushing plan को बारे में बात करेंगे, और उसके बाद single seal flushing plan जब complete हो जा वीडियो के बार में बहुत डिटेल में बात करेंगे, तो आसे करते हमें वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा, तो second part के लिए ज़रू कमेंट कीजेगा, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद,